तो हला दोस्तों कैसो हो आप लूग टॉप 3 पेस्ट 108 मेगा फिसल का कैमरा मोबाल अंडर 15,000 तो दोस्तों आप अगा धूंडो 15,000 के आंदर बेस्ट 5G कैमरा डिवाइस तो ए वीडियो आपके लिए होने वाले या पर मैंने तीन ऐसे डिवाइस के बारे में बात किया है जा से वीडियो फिचर में और भी देखने के लिए तो ए डिवाइस से इनफिंस की तरफ से इनफिंस नोट 35 जी ले दोस्तों बिना टाम उच्ट के एकर करके सब इस पीचर को इसकी जान लेते तो सबसे पहले आपको मिलने वाला 6.78 इंचिस का फूल HD प्लस आइपेस डिस्प और दोस्तों बात करें बैटरी की तो एक घंडे पे आपकी बैटरी को फूल जर्च कर सकते हो और दोस्तों सबसे बढ़िया बत इस मोबिल के आपको मिलने वाले डूअल स्पिकर विच जेबिल ट्यूनिंग आदोस्तों इसकी जो आडियो क्वालिटिय वो काफी सांदर हो अने वाली है और दोस्तों बात करें पार्फोर्मेंस की तो यह आपको मिलने वाले डामेंसिटी 6080 5G चीफ सेट जो 6 अने में बेस है और दोस्तों सबसे बढ़िया बात यह आपको मिलने वाले 14 5G बैंड जो इस मोबल को काफी अच्छी वाना देता है क्योंकि इस प्राइ जो दूसरी बेंड है वह 8GB प्लास 256GB जिसकी प्राइस यह पर आपको 15500 मिलेगा तो मैं तो रेक्मेंड काऊंगा आप 1000 जादा देके जो हायर बेंड है वही लेना वह आपको अच्छा मिलेगा और दोस्तों आपको कोई भी सेल पर इसे बाई करते हो तो यह आपको बहुत दिसकांट मिल सकता है यह जो डिवाइस 14000 के आदर आता है कोई भी सेल पर आप उसे बाई करते हो ते सब्से बैना पर माने डिवाइस बाईगा इस प्राइस-पवाइंट के अंदर तो दूस्तो एक डिवाइस है रेडमी की तरप से नेवली लांच डिवाइस रेडमी नोट 13 5G तो एक एक करके इसकी सबी फीचार को डेटेल्स में जान लेती है तो सबसे पहले बात कर लुक एंड डिजाइन की तो यहां पर आपको मिलने वाले रेयर पर त्रिप्ल कैमर दे गा, वह बात करें इस डिवाइस की डीष्प्लेए के तो यहां पर आपको मिलने वारे लाएस 6.67 इंचीस का फूल HD प्लास एमूलेट डीष्प्लेए जहा पर आपको बिलियॉन कलर मिलेगा है इस डिष्प्लेएं की और डीष्प्लेए को समूध करने के लिए हां पर जो डिस्पले को काफी स्मूथ कर देगा आउट्डोर पे आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा क्योंकि आपको मिले वाले थाउजन नीट पिक ब्राइटनिस जो काफी अच्छी बात है डिस्पले को सेप डाकने के लिए यह आप दिया गया कोई गोईला ग्लास फाइब की प्रोटेक्शन जो अभी काफी अच्छी बात है और दोस्तों बात करें इस डिपास की कैमरा की तो रियार पे आपको त्रूपल कैमरा सेटप देखने को मिलेगा जापे मेन कैमरा अहां नेटेन एट मेगापिसल का होने वाला है जिससे आप ट 16 मेगापिसल का एक सेलपी कैमरा मिलेगा जिसे भी आप टेन एटीपी थार्टी एपिस पर वीडियो शूर कर सकते हो बात करें इस डिवास की पारफोर्मेंस की तो यहाप आपको मिल लेवाल है मीडिया टेक डामेंड सिटी 6080 5G जिपसेट जो 6 एनम पर बेस है इस डिवा डिवाइस की बैटरी की तो यहाप आपको मिलने वाले 5000 इमीज को लाज बैटरी 33 वाट फास्ट चरजिंग डिवाइस की सेक्यूर्ट पे यहाप आपको मिलने वाले साइड मॉट एट फिंगर पिन उसकी साथ साथ इस डिवाइस पर आपको 3.5 mm jack मिल जाएगा यहाप आप अब बात करते हैं इसकी प्राइज की बढ़े में तो इसकी जो 6GB प्लास 128GB बोला ब्रेंट है उसकी कर्ण टाइम पर प्राइज 17,000 तू 18,000 के अंदर फ्लेक्ट हो रहा है उसकी साथ 8GB प्लास 256GB का जो प्राइज है वो 19,000 है और 12GB और 256GB का प्राइज अभी कर्ण टाइम पर 21,000 के आसपास है पर maximum time base brain पर यापको 1,500 इसके आसपास डिसकांट मिल जा रहा है डिसकांट की बात इसकी प्राइज 16,000 के आसपास आ रहा है तो आपके requirement की हिसाब से आप कोई से भी बहरें को चुछ कर साथ है तो दोस्तों एक डिबाइस है रियल्मी की तरफ से निवले लॉंच डिबाइस रियल्मी 11 5G जो एक काफी संदर सा डिबाइस है तो बात करें इसके look and design की तो यह पर आपको back पे round से पे camera model मिलेगा प्लास्टिक बैक होगा उसकी साथ अलूमिनियम फ्रीम में मिल जाएगा डिबाइस की ओट है 190 ग्राम जो काफी हलका है तो look and design रियल्मी 11 स्रीज की सभी डिबाइस की सेमी रहत है सिर्फ कालर में थोरी बहुत चेंजेस आता है दोस्तों बात करें इस डिबाइस की डिस्प ब्राइटनेस की सापूर्ट भी दिया गया है जहां पर आपको 1080 x 2400 पिक्सल रेजुलेशन मेले वाले 20 इस टो डाइट रेसों की साथ ओवारूल डिस्प्ले की क्वालिटी काफी तगडी है और दोस्तों बात करें इस डिबाइस की क्यामरा की तो रहार पर आपको डूआल कैमरा से जिया को मिलेगा जापर मेंट कैमरा 108 मेगापिक्सल का होने वाले जिसकी मतर से अब 1080p 30 पे विडियो सुट कर सकते हो उसकी सचार 2 मेगा पिक्सल का एक डिब्ट कैमरा की सबूर्ण भी दिया गया है और दोस्तों बात किया जैंग इस डिबाइस की फोट गामरा की तो यहाप आपको 16MP का एक selfie camera मिलने वाला है जिससे भी आप 1080p 30fps पर विडियो सुट कर सकते हो उभारोल camera की quality काफी अच्छी है इससे आप काफी अच्छी quality का photo और विडियो निका सकते हो और दोस्तों बात कहाँ जाए इस device की performance की तो यहाप आपको मिलने वाले media tech diversity 6100 प्लस 5G chipset यह device 5G के साथ आने वाले है बात कहाँ रम और रॉम की तो यहाप आपको 2 variant मिलेगा जापे base variant पे 8GB RAM, 128GB ROM मिलेगा उसके साथ 8GB RAM और 256GB ROM और एक दूसरी variant पे मिलने वाला है और दोस्तों मुझे सबसे अच्छे लगी इस device के इस device पे आपको मिलने वाले 5000 image का लाज बैठी विच 67W पार्स चार्जिंग हाँ दोस्तों इस device पे आपको 67W की चार्जिंग मिलने वाला है जिसके मादर से आप 0-50% चार्ज सर्फ 17 मिनिट पे कर सकते हूँ जो काफी अच्छे बात है वाई पे इस device पे security पे साइड माउंट एड फिंगर पिन की सब्पोर्ट देया गया है एडिवर्स रान होने वाल रियल में UI 4.0 और Android 13 पे इस device पे आपको डुआल सेम की सब्पोर्ट देखने को मिलेगा तो दोस्तों यह तो होगा इसके सबी फीचार आप बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की बाए में अगर पाते हो तो काफी संजासा एक डिवाइस है आप इसे जड़ू ले सकते हो वह एपर बात करें दूसरी फेरेंट की 8GB प्लाश 256GB उसकी कायन टाइम पर प्लाश तो आपकी रिकॉर्मेंट की हिसाब से आप कोई साभी बाई कर सकते हो तो दोस्तों इस वीडियो में इतना इता बहुँ अच्छे तो लाइक करना चालों को सब्सक्राइब कर लेना ऐसे वीडियो फ्यूचर में और भी दिखने के लिए